दोस्तों ओर्चा मद्ध्य पर्देश के बेतवा नदी के किनारे इस्तित एक बहुत ही सुन्दर सहर है जिसे मद्ध्य पर्देश का साही सहर भी कहा जाता है और्चा मात्य पर्देश का एक ऐसा टूरिस्ट प्लेस है जो फ्रेंड्स टूर, फैमली वे कैसा और यहां तक की निव मेरीड कपल्स के लिए भी इंडिया की बेस्ट हॉलिडेज डेस्टिनेशन में से एक माना जाता है और्चा के महलों और मंदीरों की वस्तुकला फोटोगराफरों के लिए भी एक अट्रेक्शन का केंद्र बनी हुई है तो आईए दोस्तो इस वीडियो के माध्यम से हम और्चा के परमुक परियाटक अस्थर और और और्चा की यात्रा से जुड़ी पूरी इनफॉर्मेशन को डिटेल्स में जानते हैं तो दोस्तो सबसे पहले जानते हैं और्चा में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगों के बारे में तो पहला जगा है और्चा फोट बेतवा नदी के तटपर इस्तित और्चा फोट और्चा में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगों में से एक है यह कीला और्चा पर्याटन का महत्वपूर हीसा है जो पर्याट को हिस्ट्री लवर्स और आर्टिटेक्चर लवर्स के लिए एक आट्रेक्शन का केंदर बना हुआ है जब भी आप और्चा फोट जाएंगे तो आपको यहां कीले महल, मंदिर और एतिहासिक एसमारकों जैसी कई सनरचनावें देखने को मिलेंगे इनके अलावा और्चा फोट की आतरा में आप यहां लाइट एंड साउंड सो भी पाटिसिपेट कर सकते हैं यहां का एंटरी टाइम सुब़ 6 बज़े से 3-6 बज़े तक है, इंटरी फिज 10 रुपिया इंडियन के लिए और 250 रुपिया बिदेशियों के लिए अगला अस्तान है जहांगीर महल, जहांगीर महल और्चा के परमुक परियाटक अस्तलों में से एक है यह अस्तान मुगल वस्तुकला का उतकृष्ट उदाहरन है जिसमें महाल के गुमबदों को तैमूरी संस्कृति के अनुसार बनाएंगे इसके अलवा महाल के द्वार भी इतने भी साल हैं कि सीधी हाथी भी महाल के अंदर परवेश कर सकते हैं यदि आप अपने फ्रेंड्स या फेमली के साथ ओरचा के बेश्ट टूरिच प्लेसे की ट्रिक पर जाने वाले हैं तो आप अपने ट्रिक में जहां किर महल को सामील अवस्य करें अगला अस्तान है राम राजा मंदिर और्चा की यात्रा में घुमने के लिए सबसे अच्छी और पवित्र जगहों में से एक हैं राम राजा मंदिर देश का एक मत्र ऐसा मंदिर है जहां भागवान राम को राजा के रूप में पुजा जाता है अगला स्थान है राज महल ओर्चा ओर्चा फोट कम्पलेस में इस्तित राजा महल या राज महल ओर्चा पर्याटन का एक और महत्तपूड हिसा है जो हर साल हर जारों पर्याटकों को अपनी और आकरसित करता है 17 सताबदी के दवरा निर्मित राज महल का निर्माण तुरूटी हीन वस्तुकला और लुभानी ववेद्धा के साथ खुपसूरती से किया गया है महल में संदार मीनारे और संदार चित्र है जो यहां आने वाले परियाटकों और काला प्रेमियों के लिए अकरसन का केंदर बने हुए है अगला अस्तान है चतुरभूज मंदिर चतुर्भुज मंदिर ओर्चा के प्रसीद मंदिरों में से एक है जो भागवान विसुण को समर्पित है मंदिर का एक बड़ा हिसा अभी तक अधूरा है जो एक दिल्चस्प तत्थे बना हुआ है और इसे इतिहास प्रेणियों के लिए ओर्चा के पर्मुख परियाटक अस्थलों में से एक बनाता है अगला अस्थान बेतवा नदी ओर्चा बेतवा रिवर ओर्चा में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगों में से एक है बेतवा नदी ओर्चा की ट्रिप में घूमने के लिए एक ऐसी जगह है जहां आप ओर्चा के famous historical places और temples घूमने के बाद बेतवा नदी में rafting और boat ride जैसे adventure activities को enjoy कर सकते हैं अगला स्थाने फूल बाग ओर्चा फूल बाग ओर्चा के अकड़सर अस्थल में एक और खुबसूरत जगह है जो हरी भरी हर्याली से भरा हुआ है फूल बाग या फूल गार्डेन में कई फवारे भी मौजूद हैं जो इसकी सुन्दर्ता में चारचांद लगाने का कारे करते हैं अगला इस्थान है लक्ष्मी नरायन मंदीर लक्ष्मी नरायन मंदीर सरधालों के साथ साथ कला प्रेमियों के लिए एक अट्रक्षन का केंद्र बना हुआ है क्योंकि इस मंदीर में एक अनूठी वस्तुकला है जो एक कीले और मंदीरों के सांचों का अध्भूत मिसरण ह इसके अलावा मंदिर की दीवारों पर की गई सुंदर चितरकारी भी देखने लाइक हैं अगला स्थाने और्चा वन्ने जीव अभेरन और्चा में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगों में से एक वन्ने जीव अभेरन उन परेयाटपों के लिए आदर्स जगह हैं जो बन्ने जीव को करीब से देखना पसंद करते हैं यहां आप बन्ने जीव की कई परजातियों को दीख सकते हैं अगला स्थाने दाव जी की हवेली जहां गिर महल के उत्तर में इसी दाव जी की हवेली और्चा में घूमने के लिए एक और आकर्सक जगा दाव जी की हवेली में खुबसूरत वीती चीत्र भी मौजूद हैं जो सदियों से अच्छी तरह से संरक्षित हैं इतिहास में रूची रखने वाले परेयटकों के लिए दाव जी की हवेली और्चा की एक और महत्वपूर जगा है जो हर साल बड़ी संख्या में परेयटकों को अपनी और आकर्सित करती हैं दोस्तो अब बात आती है और्चा जाने का बेस्ट टाइम तो दोस्तो अक्टूबर से मर्स तब का समय और्चा घूमने के लिए बेस्ट टाइम है क्योंकि इस दोरान और्चा का मौसम काफी सूखत और कमफर्टेबल होता है और्चा कैसे जाए तो दोस्तों यदि आप फ्लाइट से और्चा जाना चाहते हैं तो हम आपकी information के लिए बता दे और्चा के लिए कोई direct flight connectivity नहीं है और्चा का सबसे निकटम एरपोर्ट खजुराहो एरपोर्ट है जो ग्वालियर में है और या खजुराहो से 140 km की दूरी परिश्तित है ट्रेन से और्चा जाने के लिए सबसे नजदी की railway station जहासी है जो और्चा से सिर्फ 18 km की दूरी परिश्तित है बस के दूरा और्चा जाने के लिए आपको जहासी के लिए मदपरदेश के पर्मुक सहरों से direct bus से वाएं मिल जाएंगे दोस्तो आज के इस वीडियो में इतना ही यदि आप इस चैनल पर नए है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिया और साथ ही इस वीडियो को लाइक और सेयर भी कर दीजिया थैंक्यू